नमस्कार, स्वागत है आपका NewZ World India में। मैं हूँ आपके साथ भारती सिंह। नजर डाल लेते हैं खास खबरों पर। नए साल के मौके पर भारत अस्थायी सदस्य के तौर पर संयुक्त राष्ट्र सुरक्षा परिषद में शामिल हो गया। भारत दो साल तक इसका सदस्य रहेगा। भारत के अंतर्राष्ट्रीय संस्था के सदस्य बनने का फ्रांस ने स्वागत किया। UNSC में पाँच स्थानीय सदस्य और दस अस्थायी सदस्य होते हैं। भारत को अस्थायी सदस्य के तौर पर UNSC में आठवीं बार सीट मिलेगी। इससे पहले भारत ने सुरक्षा परिषद में व्यापक सहयोग की जरूरत को रेखांकित करते हुए कहा था कि अस्थायी सदस्य के तौर पर भारत अपने कार्यकाल में मानवाधिकारों और विकास जैसी बुनियादी मूल्यों को बढ़ावा देगा। भारत की अस्थायी सदस्यता के कारण सीमा पार आतंकवाद, आतंकवाद को फंडिंग, मनी लॉन्ड्रिंग, कश्मीर जैसे मुद्दों पर भारत की स्थिति मजबूत होगी। परिषद में Bharat, Norway, Kenya, Ireland, Mexico के अलावा पाँच स्थायी सदस्यों चीन, फ्रांस, रूस, ब्रिटेन और अमेरिका और अस्थायी सदस्यों Estonia, Niger, Saint Vincent, Tunisia और वियतनाम के साथ बैठेगा। भारत अगस्त 2021 में 15 देशों वाली शक्तिशाली परिषद में अध्यक्ष पद की जिम्मेदारी निभाएगा। हर सदस्य देश बारी-बारी से एक माह के लिए परिषद में अध्यक्षता करता है। भारत के अलावा नॉर्वे, केन्या, आयरलैंड और मैक्सिको वर्ष 2021 में अस्थायी सदस्य के तौर पर शामिल हुए। मध्य प्रदेश में शिवराज कैबिनेट का विस्तार होगा। शपथ ग्रहण समारोह 3 जनवरी रविवार को साढ़े बारह बजे राजभवन में हो सकता है। फिलहाल राज्यपाल आनंदीबेन पटेल प्रदेश से बाहर हैं, लेकिन शनिवार शाम तक या रविवार सुबह उनके भोपाल वापस आने की संभावना है। हालाँकि अभी आधिकारिक तौर पर शपथ ग्रहण का समय तय नहीं हुआ है। शिवराज कैबिनेट में किसको जगह मिलेगी, इस पर अभी कुछ तय नहीं हुआ है। शिवराज जिस जटिल मुद्दे पर बीजेपी नेता ज्योतिरादित्य सिंधिया प्रदेश बीजेपी अध्यक्ष से मुलाकात कर चुके हैं, लेकिन कैबिनेट में शामिल होने वाले विधायकों की लिस्ट फाइनल नहीं हो सकी है। बता दें कि MP का कैबिनेट विस्तार कई महीनों से रुका हुआ है। MP के उपचुनाव के नतीजे आए हुए डेढ़ महीने से ज्यादा का वक्त हो गया है, लेकिन शिवराज सिंह चौहान कैबिनेट का विस्तार अब तक नहीं हो पाया है। शिवराज सिंह चौहान के सामने सिंधिया समर्थक विधायकों को मंत्रिमंडल में एडजस्ट कराने की चुनौती है। इसके अलावा सीएम चौहान के सामने हारे हुए उम्मीदवारों को भी एडजस्ट करने की एक चुनौती होगी। बीजेपी ने उपचुनाव के बाद अपने दम पर बहुमत हासिल कर लिया है। सीएम शिवराज सिंह चौहान के सामने असली चुनौती होगी कि वह कैबिनेट की बची हुई सीटों पर ज्योतिरादित्य सिंधिया के समर्थकों को शामिल करें या फिर बीजेपी के उन नेताओं को जिनको पिछले कैबिनेट विस्तार में जगह नहीं मिल पाई थी।
Indian Oil के मुताबिक 1 जनवरी से 19 किलो वाले कमर्शियल गैस सिलेंडर की कीमत दिल्ली में तेरह सौ उनचास रुपए होगी। इससे पहले 15 दिसंबर को यह कीमत तेरह सौ बत्तीस रुपए थी, यानी प्रति सिलेंडर 17 रुपए की बढ़त हुई है। तेल मार्केटिंग कंपनियों ने नए साल के पहले दिन ही एलपीजी गैस सिलेंडर के दाम में इजाफा कर दिया है। पिछले महीने भी गैस सिलेंडर के दाम में करीब 100 रुपए की बढ़त देखी गई थी। हालांकि 1 जनवरी यानी कल से जो इजाफा किया गया है वह कमर्शियल सिलेंडर के दाम पर हुआ है। घरेलू गैस सिलेंडर में कल कोई इजाफा नहीं हुआ था। पिछले महीने घरेलू रसोई गैस सिलेंडर की कीमत में दो बार करीब 100 रुपए की बढ़त देखी जा चुकी है। चेन्नई में चौदह सौ तिरसठ दशमलव पचास रुपए और मुंबई में बारह सौ अस्सी दशमलव पचास रुपए की गई है। पिछले महीने गैस सिलेंडर की कीमत में काफी बढ़ोतरी देखी गई थी। घरेलू रसोई गैस की कीमत में दो बार करीब 100 रुपए तक की बढ़ोतरी देखी गई है, जिसके बाद दिल्ली में 14.2 किलोग्राम वाला गैस सब्सिडी LPG cylinder अब छह सौ चौरानवे रुपए का हो गया है। 5 किलो वाले छोटे गैस सिलेंडर के दाम में 18 रुपए की बढ़ोतरी देखी गई है। JAPAN में लकड़ी से बनी सैटेलाइट पर काम किया जा रहा है। वायुमंडल में सैटेलाइट में पैदा हुआ मलबा चक्कर काट रहा है, जो खतरनाक साबित हो सकता है। NASA के मुताबिक 5 लाख से ज्यादा मलबे के टुकड़े हमारी धरती के चक्कर काट रहे हैं। इनमें से कई तेज गति से घूम रहे हैं, जिनकी वजह से हमारी सैटेलाइट या स्पेसक्राफ्ट तक को नुकसान हो सकता है। मलबे के इन टुकड़ों की वजह से इंटरनेशनल स्पेस स्टेशन को भी खतरा हो सकता है। JAPAN के एस्ट्रोनॉट और यूनिवर्सिटी प्रोफेसर ताकाओ दोई के मुताबिक यह एक चिंता का विषय है। उन्होंने बताया कि सैटेलाइट धरती में वापस आते वक्त जल जाती है और उसका मलबा सालों तक वायुमंडल में घूमता रहता है। इससे पर्यावरण पर असर पड़ता है। NASA के मुताबिक ये टुकड़े 17,500 मील प्रति घंटे की रफ्तार तक हासिल कर सकते हैं। JAPAN ने इसका समाधान निकालने के लिए लकड़ी से बने सैटेलाइट पर काम करना शुरू कर दिया है। ये तापमान में होने वाले बदलाव और सूरज की रोशनी के खिलाफ प्रतिरोधक क्षमता से लैस होंगी। ये अपनी तरह का पहला ऐसा प्रोजेक्ट है जिसके लिए धरती की विषमय परिस्थितियों में लकड़ी को टेस्ट किया जा रहा है। धरती में दाखिल होने पर यह पूरी तरह जल जाएगी और कोई मलबा बाकी नहीं रहेगा। फिलहाल खास खबरों में इतना ही। जुड़े रहिए NewZ World India के साथ। धन्यवाद।